हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम लेकर आए हैं आपके बीच बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेडीज़ के लिए, खास करके जो महिलाएं में, जो लेडीज़ में यदि दूध की कमी हो गई है, यदि आपके बच्चे दूध जो फीडिंग करवा रहे हैं, breast feeding करवा रहे हैं, उनके ठीक से पेट नहीं भर रही, या फिर आपके breast में जो होती है ठीक से प्रोडक्शन नहीं हो रही है मिल्क की, तो चलिए हम जानते हैं क्या ऐसी वजह है, क्या ऐसी कमी रह जाती है लेडीज़ में जो ठीक से मिल्क नहीं बनना, या फिर कमी रह गई तो उसको हम कैसे पूरा करें, क्या ऐसी बेस्ट दवा लें जो आपकी लेडीज़ बच्चे को जो दूध पिला रहे हैं वो आराम से उनके बच्चे का पेट भर जाए, यानी अच्छे से breast feeding हो, मिल्क का प्रोडक्शन अच्छे से आपके breast में होने लगेगा। अब हम बात करेंगे इससे होने का क्या कारण है, तो चलिए जानते हैं। पहला कारण होती है लेडीज़ में यदि दूध कम गई है तो इसका पहला कारण है एंजाइटी, यानी आपकी जो मानसिक रूप से आप ज़्यादा टेंशलाइज रहते हैं, ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, ज़्यादा डिप्रेस में रहते हैं, उस वजह से आपकी हार्मोन सप्रेस हो जाती है जो मिल्क को नहीं होने देती है। अगला कंडीशन हो सकती है कॉन्स्टिपेशन हो सकती है, और कंडीशन हो सकती है यदि आप खाना जो खा रहे हैं उसमें पोषक तत्व ठीक से नहीं ले रहे हैं, जो हेल्दी न्यूट्रिशियस डाइट होना चाहिए वो प्रॉपर रूप से नहीं लेने के वजह से ये कमी आती है। अगला कंडीशन हो सकती है यदि कुछ ऐसे महिला हैं जो किसी तरह का नशे का सेवन कर रहे हैं, जान मान लीजिए शराब का सेवन कर रहे हैं, कोई बीड़ी पीती है, कोई सिगरेट पीती है, या फिर कोई तंबाकू खा रहे हैं, उस वजह से होती है। अगला कंडीशन हो सकती है किसी भी तरह का अल्सरेशन हो गया या आपके breast में किसी तरह का ट्यूमर बन गई है, गांठ बन गई है, उस वजह से भी आपको बच्चे में ठीक से दूध नहीं जाएगा, आपकी प्रोडक्शन मिल्क breast में ठीक से नहीं होगा। अब हम इसे बढ़ाने के लिए क्या ऐसी घरेलू उपचार करें, तो इससे बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छी खान पान है जो आप लेने से बहुत ही तीन गुना यानी दो से चार दिन में बहुत बेहतर रिजल्ट मिलने लगेगा, आपके बच्चे का पेट भरने लगेगा, आपको दूध हमेशा बनने लगेगा, इतना दूध बनेगा कि बच्चे पेट से ओवर हो जाएगा। इसके लिए क्या चलाते हैं, इसके लिए घरेलू उपचार में दे सकते हैं आप लौंग, है ना, सौंफ दे सकते हैं, सौंफ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा कंडीशन मेथी का दाना। मेथी का दाना एक ऐसी दाना है जो कि किसी भी तरह की जो पोषक तत्व कमी रहती है महिलाएं में, वो सारी समस्या को पूरा करने में मेथी का दाना बहुत ही अच्छा कारगर है। मौसरी की दाल जो होती है, मूंग हो सकती है, हरी मूंग हो सकती है, ये मशरूम हो सकती है ज़्यादा मात्रा में, और पनीर हो सकती है, कुछ ऐसे किशमिश फुला के ले सकते हैं। ये सारी चीज़ लेने से आपको प्रॉपर से फिजिकल एक्सरसाइज करना है, सुबह हेल्दी डाइट में लेना है, चाय का सेवन, कोई भी नशे का सेवन, मसालेदार चीज़, स्पाइसी चीज़, ऑयली चीज़ या फिर गरिष्ठ चीज़ का सेवन बिल्कुल ना करें। ये करने से होगी क्या, आपको ठीक से प्रोडक्शन नहीं होगा और ये खाने से आप डाइटरी फैक्टर यदि सुधार नहीं करेंगे तो जो आपको हेल्दी डाइट जो आपके शरीर में मिलना चाहिए, रिच डाइट, जो सप्लीमेंट आपके शरीर में कमी है वो पूरा नहीं होगी, फिर आपको ठीक से breast में जो मिल्क का प्रोडक्शन होना चाहिए प्रॉपर से वो होना बंद कर देगी। तो इसके लिए हम लोग क्या चलाते हैं, चलिए जानते हैं इसके लिए क्या ऐसी बेस्ट दवा ले सकते हैं जो आपकी दूध को दोगुना बढ़ा देगी, किसी भी तरह के दूध की दोगुन क्वालिटी को और क्वांटिटी दोनों बढ़ाने का काम करेगी। तो चलिए हम जानते हैं इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इसी तरह का नए नए जानकारी हम आपके लिए लेकर आते हैं, हर तरह की जानकारी आपको मिल सके। चलिए अब हम बात करेंगे ऐसी कौन सी होम्योपैथ ने बेस्ट दवा बनाई है जो बच्चे को दूध की कमी हो रही है, जो महिलाओं को दूध ठीक से नहीं हो रही है breast में, दूध में या गांठ बन गई या किसी भी कमी की वजह से, या फिर कुछ ऐसी महिलाएं हैं जो खान पान जो बहुत ज़्यादा पुअर मतलब इलिटरेट हैं, उनको ये समझ नहीं है कि हम क्या खाना है क्या नहीं खाना है। जो गरीब ज़्यादा है उनको ठीक से जो पोषक तत्व मिलना चाहिए वो नहीं मिलने की वजह से वो परेशान रहते हैं, बच्चे को पेट नहीं भर पाती है, इस तरह की परेशानी होती है। अगले आगे जाके बच्चे कुपोषण का शिकार हो जाते हैं, उनको स्कैबीज या मैरास्मस होने लगता है धीरे धीरे। तो हम बताएंगे, उनको कन्विंस करना है ये दवाई देने के बाद। इसका नाम है क्या, लैक डिफ्लोरेटम। लैक डिफ्लोरेटम एक होम्योपैथ की बहुत ही अच्छी दवा है जो कि 30 पावर में लीजिएगा, दो दो बूंद करके 3 से 4 बार लेना है। किसी भी तरह की महिला ये ले सकती है, मोटी हो पतली हो और किसी भी एज ग्रुप की ले सकती है जो ये समस्या से जूझ रही है, जिनको दूध नहीं हो रही ठीक से, जिनके यदि बच्चे पेट भर नहीं रहे ठीक से, ये सारी समस्या को दूर करेगी। चलिए इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।